नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सरोही। मकर संक्रांति के पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर हेडलाइंस पर। प्रधानमंत्री के आवाहन पर स्वच्छ मंदिर अभियान की हुई शुरुआत। मुख्यमंत्री ने मानसरोवर स्थित हंस विहार मंदिर में साफ सफाई कर दिया स्वच्छता का संदेश। मुख्यमंत्री ने आमजन के साथ पतंग उड़ाकर मनाया मकर संक्रांति का पर्व। प्रदेशवासियों की सुख समृद्धि और खुशहाली के लिए की कामना। मुख्यमंत्री ने भीलवाड़ा में पांच दिवसीय हरित संगम पर्यावरण कार्यक्रम में की शिरकत। आमजन को दिया पर्यावरण संरक्षण का संदेश। मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा ने आज जयपुर के मानसरोवर के हंस विहार मंदिर में स्वच्छ मंदिर अभियान की शुरुआत की। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा मकर संक्रांति पर्व से सभी तीर्थ स्थलों में साफ सफाई के आह्वान को आगे बढ़ाते हुए मुख्यमंत्री ने मंदिर परिसर में सफाई की। मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों को स्वच्छता का संदेश देते हुए श्रद्धालुओं और स्थानीय लोगों से भी मंदिरों में सफाई का विशेष ध्यान रखने के लिए अपील की। इससे पहले मुख्यमंत्री ने मंदिर में विधिवत पूजा अर्चना करते हुए राज्य की सुख समृद्धि और खुशहाली के लिए कामना की। मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा ने मकर संक्रांति के पर्व पर प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई देते हुए प्रदेश की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। मुख्यमंत्री ने आज जयपुर के किशनपोल बाजार के सौखियों का रास्ता स्थित रामेश्वरम भवन में मकर संक्रांति पर्व मनाया। इस अवसर पर उन्होंने पतंग उड़ाई और उपस्थित लोगों को पर्व पर बधाई दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि सूर्य की उपासना का पर्व मकर संक्रांति हमें जीवन में दान पुण्य के महत्व को समझने और बेसहारा व उपेक्षित व्यक्तियों के सुख दुख में भागीदार बन सकारात्मक ऊर्जा के साथ कर्म करने की सीख देता है। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर प्रदेशवासियों से आह्वान किया कि वे सकारात्मक ऊर्जा के साथ जरूरतमंदों की हर संभव मदद करने का संकल्प लें और पतंगबाजी करते समय पूरी सावधानी बरतें, जिससे किसी व्यक्ति या पक्षी के जीवन को कोई नुकसान न पहुंचे। मुख्यमंत्री ने आज भीलवाड़ा के चित्रकूट धाम में आयोजित किए जा रहे पांच दिवसीय हरित संगम पर्यावरण कार्यक्रम में शिरकत की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने अमृता देवी बिश्नोई को याद किया, जिन्होंने पर्यावरण संरक्षण के लिए अपने जीवन का बलिदान दे दिया था। मुख्यमंत्री ने पर्यावरण संरक्षण की दिशा में उनके योगदान की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मां अमृता देवी से बड़ा पर्यावरण प्रेमी मिलना मुश्किल है। पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता को देखते हुए हरित संगम जैसे कार्यक्रम बेहद जरूरी हैं।
सबसे पहले मैं वृक्षों को बचाने के लिए अपना जीवन बलिदान करने वाली मां अमृता देवी के चरणों में प्रणाम करता हूं। मां अमृता देवी बिश्नोई और उनकी तीन बेटियां सहित तीन लोगों ने वृक्ष बचाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। मां अमृता देवी से बड़ा कोई भी प्रकृति प्रेमी नहीं मिल सकता। मुझे खुशी है कि हम मां अमृता देवी पर्यावरण नागरिक संस्थान लाखों पौधे लगाकर पर्यावरण का संरक्षण करती है। पर्यावरण संरक्षण की हमारी महती आवश्यकता को देखते हुए हरित संगम जैसे आयोजन बहुत जरूरी हैं।
इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण केवल हमारी जिम्मेदारी नहीं, बल्कि आने वाली पीढ़ी के प्रति हमारा दायित्व भी है। इसके लिए हमें आमजन में जागरूकता फैलानी होगी। उन्होंने कहा कि हमारी प्रकृति हमारी संस्कृति है, वृक्ष, नदी, पहाड़ हमारे पूजनीय हैं। राजस्थान सरकार पर्यावरण संरक्षण को लेकर प्रतिबद्ध है।
पर्यावरण संरक्षण केवल हमारी जिम्मेदारी नहीं, बल्कि हमारा खुद के प्रति, भावी पीढ़ी के प्रति दायित्व भी है। आसान से कदम उठाकर हम पर्यावरण को संरक्षित कर सकते हैं। वृक्ष संरक्षण, सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग बंद करने, पानी की बर्बादी को रोकने, बच्चों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करना हम सभी की जिम्मेदारी है। हमारी प्रकृति हमारी संस्कृति, हम वृक्षों को भी पूजते हैं, हम नदियों को भी पूजते हैं, हम पहाड़ों को भी पूजते हैं। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप इस क्षेत्र में दो कदम बढ़ाइए। हमारी सरकार पर्यावरण के क्षेत्र में आपके साथ कदम से कदम मिला करके चलेगी।
मुख्यमंत्री निवास पर जनसुनवाई का सिलसिला नियमित रूप से जारी है। मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा ने आज सुबह ओटीएस स्थित मुख्यमंत्री निवास पर जनसुनवाई की। उन्होंने आमजन से उनकी परिवेदनाओं के बारे में जानकारी ली और अधिकारियों को सभी प्रकार के लंबित प्रकरणों का तुरंत निस्तारण करने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि जनता की हर समस्या का निराकरण करना राज्य सरकार का मूल कर्तव्य है। इससे पहले शनिवार को मुख्यमंत्री जयपुर में गोकाष्ठ लोहड़ी महोत्सव में शामिल हुए। उन्होंने लोहड़ी को प्रज्वलित कर प्रदेश की समृद्धि और उन्नति की कामना की। उन्होंने सभी लोगों को लोहड़ी की बधाई देते हुए कहा कि राजस्थान के पंजाबी समुदाय के बीच आकर इस हर्षोल्लास के पर्व को मनाना सौभाग्य की बात है। किसान की फसल पकने पर मनाया जाने वाला लोहड़ी का त्योहार सुख और समृद्धि का उत्सव है। सभी आयु वर्ग के लोग एक जैसे उत्साह के साथ इस त्योहार को मनाते हैं। इससे सामाजिक भाईचारा, परिवार की एकजुटता और पुरानी पीढ़ी द्वारा नई पीढ़ी में संस्कारों का संचार प्रबल होता है।
मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा ने शनिवार को जयपुर स्थित चिंताहरण काले हनुमान जी मंदिर में पहुंचकर पूजा अर्चना की। इस दौरान उन्होंने महामंडलेश्वर श्री मनोहर दास जी महाराज की उपस्थिति में विधिवत आराधना करते हुए यज्ञ में आहुति भी दी। इस अवसर पर बड़ी संख्या में भक्तजन भी उपस्थित रहे। शिक्षा मंत्री श्री मदन दिलावर ने शनिवार को शासन सचिवालय में उच्चाधिकार समिति की बैठक ली। उन्होंने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की कार्यप्रणाली, परीक्षाओं के संचालन संबंधी व्यवस्थाओं और प्रोटोकॉल से संबंधित प्रेजेंटेशन के दौरान अधिकारियों को ये निर्देश देते हुए कहा कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षाओं में किसी भी प्रकार की गड़बड़ी बर्दाश्त नहीं होगी। इनका संचालन पारदर्शी तरीके से करने और नकल की रोकथाम के लिए हर संभव प्रभावी कदम उठाए जाएं। गौरतलब है कि प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की उच्च माध्यमिक, उच्च माध्यमिक व्यावसायिक और वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षाएं 29 फरवरी 2024 और माध्यमिक, माध्यमिक व्यावसायिक और प्रवेशिका परीक्षाएं 7 मार्च 2024 से प्रारंभ होना प्रस्तावित है। बैठक में इसके टाइम टेबल का अनुमोदन किया गया। शिक्षा मंत्री ने स्कूल शिक्षा विभाग की भी बैठक ली। उन्होंने कहा कि प्रदेश में स्कूली शिक्षा में नई तकनीक और प्राचीन संस्कारों के समन्वय से विद्यार्थियों के भविष्य को संवारने के लिए हर स्तर पर सतत पहल और प्रयास हों। इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन पावर की पुख्ता व्यवस्था के बाद ही नए स्कूल खोलें, जिससे विद्यार्थियों को उनका पूरा लाभ मिले। ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने शनिवार को जवाहर कला केंद्र में आयोजित जयपुर सरस राष्ट्रीय क्राफ्ट मेले का अवलोकन किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों की विश्व स्तरीय पहचान बनाएंगे। उन्होंने स्वयं सहायता समूहों से महिलाओं को और अधिक जोड़ने की आवश्यकता बताई। साथ ही हर स्टॉल पर जाकर स्वयं सहायता समूहों में काम करने वाली महिलाओं की संख्या, उत्पादों के निर्माण की विधि, उनका मूल्य और उत्पादों की बिक्री से होने वाली आय के बारे में भी जानकारी ली। श्री मीणा ने कहा कि इन उत्पादों की मार्केटिंग के लिए प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया जाएगा। आपको बता दें कि मेले में विभिन्न राज्यों के साथ ही राजस्थान के सभी जिलों के स्वयं सहायता समूहों के रेडीमेड गारमेंट्स, साड़ियां, शहद, आचार, पापड़, मंगोड़ी, चमड़े से बने पर्स, बैग, बेडशीट्स, अगरबत्ती, परफ्यूम, खिलौने, लाख की चूड़ियां, मिट्टी और लोहे के बर्तन, सिरेमिक्स के सजावटी उत्पाद बिक्री के लिए उपलब्ध हैं। ये मेला 13 से 21 जनवरी तक सुबह 10 बजे से रात 9 बजे तक खुला रहेगा। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की अध्यक्ष श्रीमती श्रेया गुहा ने शनिवार को रोडवेज मुख्यालय पर आयोजित समीक्षा बैठक ली। इस दौरान श्रीमती गुहा ने कहा कि रोडवेज की वित्तीय स्थिति को सुधारने, बसों के कुशल और लाभकारी संचालन के लिए अधिकारियों की जवाबदेही बेहद आवश्यक है। उन्होंने अधिकारियों को राजस्व लक्ष्यों की प्राप्ति और नई बसों की खरीद के लिए पांच साल का एक्शन प्लान तैयार करने और नई भर्तियों में स्थायी एवं संविदा कर्मियों का संतुलन बनाए रखने के निर्देश दिए।
उन्होंने कहा कि निगम को राज्य सरकार के द्वारा दी गई जिम्मेदारी और सामाजिक उत्तरदायित्व के साथ साथ व्यावसायिक दृष्टिकोण अपनाते हुए हर दिशा में प्रयास करना चाहिए। उन्होंने राजस्व की पिछले सालों से तुलना कर लक्ष्यों को अर्जित करने के लिए नए वैकल्पिक मार्ग तलाशने के साथ ही दूसरे राज्यों में मुनाफे में चल रहे रोडवेज उपक्रमों का परफॉर्मेंस एनालिसिस करने के भी निर्देश दिए। राजस्थान सरकार से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलती है Sujas e bulletin, Sujas video bulletin और सुजस आवाज पॉडकास्ट पर। इसके लिए फॉलो करें हमारे YouTube channel at the rate DIPR Rajasthan official, Facebook page और एक्स हैंडल DIPR Rajasthan को, या डाउनलोड करें सुजस ऐप। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।